अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to the Students Platform. Viewers, आज हम पढ़ेंगे PSY 403 के लेसन नंबर 19 को। इससे पहले कि लेसन स्टार्ट करें, अगर अभी तक आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें और साथ ही बेल के आइकन को भी प्रेस कर दें। बढ़ते हैं अपने लेसन की जानिब। What are some ways of thinking about past. इसके अंदर हिंडसाइट बायस है, यानी चीज़ के रिलेटेड चीज़ के रिज़ल्ट को जानने के बाद हम ये अज्यूम करते हैं कि मेरा भी यही ख्याल था। इसे हिंडसाइट बायस कहते हैं। मतलब मसलन पाकिस्तान मैच जीत जाए तो हम कहते हैं कि हमें पहले ही पता था कि पाकिस्तान मैच जीत जाएगा। कोई भी काम हो जाए तो हम लोग कहते हैं कि भाई मुझे तो पहले ही पता था ये काम होना है। इसे हिंडसाइट बायस कहते हैं। काउंटर फैक्चुअल थिंकिंग क्या है? हम सोचते हैं कि अगर ये वाक़या ना हुआ होता तो क्या होता। It involves an alternative outcome, it relates negative events mostly. मसलन काश मैं मेहनत कर लेता तो फेल ना होता। How do expectations shape our social thinking. हमारी तवक्कुआत हमारे मुआशरे के मुतलिक सोच को कैसे इफेक्ट करती हैं। ये सारे पॉइंट्स हैं, इनको वन बाय वन हम डिस्कस करते हैं। नंबर वन है फॉल्स कॉन्सेंसस इफेक्ट, यानी हम जिस तरह बिलीव करते हैं लोग भी इसी तरह बिलीव करते होंगे। ये हमारे हम अपना जहन बना लेते हैं, ये आम तौर पर दुरुस्त नहीं होता। अपनी सोच को दूसरे लोगों की सोच के साथ हम लोग रिलेट कर देते हैं। रोज़ ग्रीन और हाउस की स्टडी को हम देखते हैं। उन्होंने Student से एक सवाल किया कि अगर आपको एक बोर्ड अपने गले में लटकाकर 30 मिनट तक कैंपस में घूमना पड़े तो आप घूम सकते हैं। 62% ने कहा कि जी घूम सकते हैं, 67% ने इससे डिसएग्री किया। उन्होंने Student से दूसरे Students के बारे में पूछा तो उन्होंने कहा कि ज़्यादातर राज़ी हो जाएंगे कि वो, क्योंकि वो खुद राज़ी थे तो उन्होंने दूसरों के बारे में भी कहा कि वो भी राज़ी हो जाएंगे, बोर्ड घूम डालकर अपने गले में घूम सकते हैं। जो लोग खुद एग्री नहीं थे उन्होंने कहा कि ज़्यादातर लोग एग्री नहीं करेंगे। यानी इससे पता चला कि लोग किस तरह अपनी सोच को दूसरों के साथ रिलेट करते हैं। एक्सप्लेनेशन ऑफ एफएससी, इसमें भी सेम वही बात कर रहा है, इसको डिस्कस करने की ज़रूरत नहीं है। नंबर टू है कंफर्मेशन बायस। हम इस इन्फो को समझते हैं जो कि हमारे बिलीव्स को सपोर्ट करती है और हम इस इन्फो को रिजेक्ट कर देते हैं जो कि हमारे बिलीव्स को के ऑपोजिट हो। इसमें सिंपल ये बात करें, हमने अपने बिलीव का एक माइंडसेट बनाया होता है, अपने माइंड के अंदर एक स्ट्रक्चर बनाया होता है, उसके मुताबिक कोई बात उसके रिलेटेड उसको रिलेट कर रही हो ना, उसके हम पल्ला हो, उसके सेम बराबर हो, वही वाली बात हो, उसके मिलती जुलती हो, तो हम कहते हैं हाँ जी ये बात ठीक है। लेकिन उसके अपोजिट हो, हमारे जहन के हमारे ख्यालात को अपोजिट बात हो, तो हम कहते हैं ये बात गलत है। नंबर थ्री है सेल्फ फुलफिलिंग प्रोफेसी। बाज़ औक़ात हम अपना बिहेवियर तब्दील कर लेते हैं लोगों की एक्सपेक्टेशंस के मुताबिक, और बाज़ औक़ात लोग हमारे एक्सपेक्टेशंस के मुताबिक अपना बिहेवियर तब्दील कर लेते हैं।
रोजेंथल और जैकबसन की स्टडी को देखते हैं। एक स्कूल के बच्चों का टेस्ट लिया उन्होंने और उनके टीचर से कहा कि इनमें कुछ बच्चे बहुत ज़हीन हैं, इनका आईक्यू बहुत अच्छा है, जबकि ऐसा नहीं था। टीचर्स बच्चों से ये चीज़ एक्सपेक्ट करने लग गए तो बच्चे भी उस हिसाब से खुद को भी प्रिपेयर करने लगे। जब आठ माह बाद दोबारा टेस्ट लिया गया इनका तो वो वाकई उनका आईक्यू लेवल पहले से बढ़ चुका था। नंबर फोर पे है the world just world hypothesis. Lerner ने 1980 में ये पेश किया था। दुनिया को कंफर्टेबल रखने के लिए ये किस्म का इल्यूजन है कि लोग खुद को डिज़र्व करते हैं वही जो उनको मिलता है। अगर उनको बैड ट्रीटमेंट मिल रही है तो वही वो कहते हैं कि हम यही डिज़र्व करते हैं। अगर उनको गुड ट्रीटमेंट मिल रही है, कोई उन्हें रिवार्ड मिल रहा है, तो वो कहते हैं कि हम ये डिज़र्व करते हैं। एडवांटेजेस हैं और उसके डिसएडवांटेजेस भी हैं। एडवांटेजेस में ये कि साइकोलॉजिकल एडजस्टमेंट मिलती है, सेटिस्फेक्शन ऑफ माइंड मिलता होता है। डिसएडवांटेजेस ये किस्म की मायूसी की अलामत है कि बुरी चीज़ बुरे लोगों के साथ ही होती है। लोग आगे बढ़ने की, तरक्की करने की ख्वाहिश छोड़ देते हैं। कुछ इश्यूज़ ऐसे होते हैं जिनमें हम दूसरों को ब्लेम कर सकते हैं और कुछ इश्यूज़ में हम दूसरों को ब्लेम नहीं कर सकते। नंबर फाइव है एक्सपेक्टिंग फेलुअर्स ब्रीड हेल्पलेसनेस। अगर नेगेटिव इवेंट्स बार बार होंगे तो लोग एंगर का इजहार करेंगे। पहली बार कोई नेगेटिव इवेंट होगा तो लोग गुस्सा होंगे, परेशान होंगे, दूसरी बार होगा तो ऐसा ही होगा। लेकिन नेगेटिव इवेंट्स बार बार होंगे तो लोग डिप्रेशन का शिकार हो जाएंगे, जो कि हेल्पलेसनेस पैदा करेगी। यानी अब कोई भी कोशिश करने का फ़ायदा नहीं। मिसाल, एक बंदा बार बार जॉब इंटरव्यू में सिलेक्ट नहीं होता तो ये अज्यूम करेगा कि वो नेक्स्ट इंटरव्यू में भी कामयाब नहीं होगा। व्यूअर, ये था आपका लेसन नंबर 19 PSY 403 का। मिलते हैं नेक्स्ट लेसन में। टिल then take care, अल्लाह हाफिज़।